अगर देश के प्रधानमंत्री को लगता है कि अगर कोई आवाज न उठे, इसलिए विपक्ष की आवाज को ही खत्म कर दो, पूरे देश के अंदर चौतरफा हर तरह से लोकतांत्रिक आवाज के दमन की प्रक्रिया चल रही है। ऐसे में एक सौ बार नहीं हजार एफआईआर आप करवा लीजिए, कल से जंतर मंतर पे modi हटाओ देश बचाओ का नारा गूंजेगा और ये पूरे देश में जाएगा। आपको जितनी एफआईआर करानी है, जितने आपके मुकदमे करने हैं, जितनी गिरफ्तारी करना है, आप करवा लीजिए, लेकिन अब देश आपकी तानाशाही को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। अब सारी हदें पार हो चुकी हैं। अब कोई उम्मीद नहीं बची है कि आप सुधार करेंगे। कुछ घटनाएं होती हैं, लोगों को लगता है शायद एक्सीडेंटल हो गई, चलो भूल चूक में हो गई, आगे ठीक हो जाएगी, लेकिन अब सिलसिलेवार तरीके से जिस तरह से सभी संस्थाओं पर चौतरफा हमला हो रहा है, उन्हें खत्म करने की कोशिश हो रही है, लोगों के मन में एक दहशत पैदा करने की कोशिश हो रही है कि जो बोलेगा वो जेल जाएगा। ऐसे में अब देश के सामने एक ही समाधान है कि अगर स्वतंत्रता सेनानियों की विरासत को बचाना है, देश के संविधान को बचाना है, देश के लोकतंत्र को बचाना है, देश की संस्थाओं को बचाना है, देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाना है, तो एक ही रास्ता है, modi हटाओ देश बचाओ। और इसी नारे के साथ कल aam aadmi party अपने अभियान की शुरुआत करेगी और जो मिशन 2024 तक जाएगा।